बच्चो आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है बच्चो मैं हिंदी डिक्टेशन बोल रही हूँ आप लोग प्रक्टिस कीजिए सुरू से अंतितक करें बीच में ना रुकें इस्टार्ट उपाद्यक्ष महुदे माननिय वित्मंत्री जी ने जो वित्विद्यक पेश किया है मैं उसका समर्थन करता हूँ जहां तक हमारी सरकार का सम्मंद है उसने बड़े अच्छे कदम उठाई है जैसे बैंकों का राष्ट्रिय करन करने का सारा स्रे पिरधान मंत्री और हमारी सरकार को जाता है हमारी बड़े बड़े पूजी बादियों की एक्छा थे कि बैंकों का काम इस तरह से चले कि लोगों को लूटा जाता रहे लेकिन पिरधान मंत्री ने इस बात की परवाहा ना करते हुए कि कौन उनके साथ है गरीवों को लाग पहुचाने के लिए बैंकों का राश्ट्रिय करण किया यह एक बहुत बड़ी उपलब्दी है सदन में उस तरब बैठे हुए माननिय सदत से इस बजट को अच्छा नहीं मानते क्योंकि बे तो ऐसा बजट चाहिते हैं जिससे सरकार के खजाने में एक पैसा भी जमा ना हो और गरीब आदमियों की साहिता करने के बहाने बड़े बड़े पूजी पतियों की साहिता की चाहिए हमेशा से उनका यह उद्देश रहा है और आज भी है थोड़ी से दिनों के लिए सासन इनके पास गया तो इनकी तरब से यह कोशिस हुई कि जो राष्ट्रिय करत बेंके हैं बे किसी तरह से पूजी पतियों के हाथ में चले जाएं आज जिस पिरकार का बातवरण देश में हैं उसमें कुछ देश बिरोधी तत्तो देश की आर्थिक विवस्ता को खराब करना चाहिते हैं उनसे निपटने के लिए जिस पिरकार का संतुलित बजट और बित्त विद्याग माननियां बित्त मंत्री जी ने यहाँ पर पेश किया है उनसे अच्छा और कुछ हो नहीं सकता था लेकिन इसके साथ साथ आवस्यकता इस बात की भी है की जो आईकर की चोरी करने बाले हैं जो कंपनियों के बड़े बड़े मालिक हैं जो करों की चोरी करते हैं उन पर भी वित्त मंतरी को कड़ी नजर रखनी चाहिए जो लोग भी इस देश की आर्थिक विवस्था को खराब करना चाहिते हैं उनके लिए किसी पिरकार की छूट नहीं होनी चाहिए सभी आम गरीवों को लाव पहुचा सकते हैं माननी है पिर्धान मंतरी जी ने जो बीच सूत्री कारकरम रखा है उसके अंतरगत आप सारे देश में बैंकों का जाल बिचाना चाहिते हैं हमारी जो बित्त मंतरी जी है बेबड़े अच्छे ढंग से इस मंतराले का काम चला रही है जहां भी किसी पिरकार की कोई कमी है उसको भी क्या करने की वह कोसेस कर रही है पहाड़ी छेत्रों में पहले कोई बैंक नहीं हुआ करते थे पहले यहां पर रियासते थे लेकिन आज वहां पर बैंकों का जाल बिचा हुआ है एक बैंक की सो से अदेख साखाएं वहां हो गई है इसी पिरकार से सारे देश में किया गया है लेकिन कुछ सक्तियां ऐसी है जो इस देश की अर्थ विवस्था को खराप करना चाहिती है जिस पिरकार से इस देश के मजदूरों को उकसाया जाता है और कर खाने बंद कराए जाती है और उत्पादन रोका जाता है उसकी जिम्मेदारी उस तरह बैठे हुए लोगों पर ही है क्योंकि आंदूलन वे ही कराते हैं आपको डिक्टिशन अच्छी लगी तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, that's all